Hey Capricorn, welcome on my channel Triple Two Tarot Hindi Urdu. I'm your girl Tooba. I'm back with another reading. Capricorns के लिए आपका सन मून राइजिंग और अगर आपका zodiac sign Capricorn है तो ये रीडिंग आपके लिए है। october 2022 का महीना आपके लिए कैसा रहेगा, ये month कैसा रहेगा, आप क्या एक्सपीरियंस करेंगे, what is the theme for your reading. तो सबसे पहले मैं रीडिंग स्टार्ट करने से पहले आपको बोल दूँ ये जनरल रीडिंग है, ठीक है। अगर कोई चीज़ आपके साथ रेजोनेट करे या ना करे, या हो सकता है पूरी रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करे या बिल्कुल ना करे, so it's okay, this is a general reading, आपकी पर्सनल नहीं है, so don't take it personal, क्योंकि ये जनरल Readings हैं, एनर्जी चेंज हो सकती हैं या शिफ्ट हो सकती हैं। आपने क्या करना है, वीडियो को like share और सब्सक्राइब ज़रूर करना है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें मज़ीद अपडेट्स के लिए और Readings के लिए। सो, देखते हैं आप इस month में आपके लिए प्रिडिक्शन क्या है, आप क्या एक्सपीरियंस करेंगे। Capricorn zodiac sign या सन मून राइजिंग अगर आपका Capricorn में है। Let's go. So I am gonna use this oracles card first. देखते हैं आप लोगों के लिए क्या है। So first card is a key. ये आपकी पूरे month की थीम है जो आप एक्सपीरियंस करेंगे। We have the dog and we have this tree. Okay okay, ये तीनों कार्ड बहुत ही लकी कार्ड हैं। पहले ही पहली चीज़ तो की है, तो इस month हो सकता है आपके लिए कोई चीज़ लकी हो साबित होने वाली है, आप लकी हो सकते हैं कुछ मैटर्स में, ठीक है। आपके लिए कोई न्यू डोर ओपन हो सकते हैं या आपको कोई न्यू अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं, let's say career में, जॉब में या आपकी love life में भी, लेकिन डिपेंड करता है कि आपकी लाइफ में क्या हो रहा है। तो विद this की हेयर तो बहुत सारी चीज़ें आपके लिए अनलॉक हो सकती हैं, या सम टाइम की हमारे अपने हाथ में होती है कि हम क्या करना चाहते हैं, हम कौन से डोर को ओपन करते हैं या हमको क्या लगता है कि हमारे अंदर क्या कैपेबिलिटीज़ हैं, ठीक है। सो डेफिनेटली की का मतलब ये है कि न्यू डोर्स आपके लिए ओपन हो रहे हैं, कि न्यू रिलेशनशिप भी आ सकता है। ये मुझे लग रहा है कि कोई न्यू फ्रेंड आपकी लाइफ में एंटर हो सकता है, क्योंकि dog is a loyal, so friendship, तो हो सकता है किसी के साथ आपकी न्यू फ्रेंडशिप स्टार्ट हो सकती है, ठीक है। um, या आपका फ्रेंड आपके पास आ भी सकता है, अगर आपके दरमियान में कोई कोई प्रॉब्लम थी, कोई इशू था, तो वो फ्रेंड वापस आपकी लाइफ में आ सकता है। आप पे डिपेंड करता है कि आप इस इंसान को, अपने फ्रेंड को दोबारा लाइफ में, इस लाइक रीयूनियन, एक रिकन्सिलिएशन हो सकती है फ्रेंड के साथ या लवर के साथ, कोई फैमिली मेम्बर भी हो सकता है जिसके साथ आपका दोबारा से रिकन्सिलिएशन या रीयूनियन हो सकता है। किसी ओल्ड फ्रेंड को भी आप मिलेंगे काफ़ी अरसे के बाद, आप, आपको इस इंसान से आपकी मुलाकात होगी। कुछ लोगों के लिए ये फैमिली मेम्बर भी है जो आपसे कांटेक्ट करेगा या आपसे बात करेगा। कोई अगर फैमिलीज़ में कोई झगड़े थे, कोई इशू थे, वो भी रिजॉल्व होते हुए नज़र आ रहे हैं। um, लेकिन कोई मुझे लग रहा है कि आपकी लाइफ में कोई एंटर होगा as a friend, as a lover, या कोई बिजनेस पार्टनर भी हो सकता है जो आपकी लाइफ में आए। कोई ऐसा इंसान भी है जो आपको हेल्प कर सकता है, आपकी फाइनेंशियली आपकी हेल्प कर सकता है, या आपको कोई एक रास्ता दिखा सकता है कि ये चीज़ करो, ये चीज़ नहीं, किसी की गाइडेंस आपको बेसिकली मिल सकती है। या आपको अगर कुछ करना है तो डेफिनेटली किसी फ्रेंड से या किसी ऐसे इंसान पे जिस पे आपको ट्रस्ट है, आप डेफिनेटली उस इंसान से मशवरा करके आगे अपनी लाइफ के डिसीजन लें।
The next is the tree. तो डेफिनेटली यहाँ पे फैमिली की बात हो रही है तो फैमिली में कोई इंप्रूवमेंट, कोई चेंज आ सकता है। या ट्री की बात यहाँ पे हैप्पीनेस की भी बात करता है। कुछ लोगों के लिए हेल्थ में इंप्रूवमेंट भी होगी, या आपकी फैमिली में अगर कोई, या आपका फ्रेंड या कोई फैमिली में कोई स्ट्रगल कर रहा था तो वो भी आपको उनकी हेल्थ या उनकी लाइफ इंप्रूव होती हुई नज़र आएगी। आपको अपनी हेल्थ भी इंप्रूव होती हुई नज़र आएगी इस मंथ से। ट्री मतलब फैमिली में कोई सक्सेस हो सकती है, फैमिली में कोई गुड न्यूज़ भी हो सकती है। आप में से कुछ लोगों को पॉपुलैरिटी या फेम भी मिल सकता है, सक्सेस भी मिल सकती है। आप में से कुछ लोग अचानक से भी पॉपुलर और फेम आपको मिल सकता है अगर आप कुछ कर रहे हैं, या आप जिस न्यू डोर की तरफ जा रहे हैं या जो कुछ नया काम करना चाहते हैं वो आपको सक्सेस की तरफ लेके जाएगा। और हो सकता है आप अपनी फैमिली की लाइफ, अपनी लाइफ को भी चेंज कर सकें और अपनी फैमिली की भी। किसी के साथ बिजनेस पार्टनरशिप भी हो सकती है जो आपको हेल्प कर सकता है। Now let's see आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है इस month. Capricorn, we have a knight of pentacle. हो सकता है आप किसी और अर्थ साइन के साथ डील कर रहे हैं, टॉरस, विर्गो या CAPRICORN, तो आपकी लव लाइफ काफ़ी स्लो मूव कर रही है। या आप जिस इंसान के साथ डील कर रहे हैं आपको लगता है कि वो इंसान आप पे फोकस नहीं है, उसका फोकस कहीं और है, ठीक है। हो सकता है आप इस इंसान के साथ आपकी पहले फ्रेंडशिप स्टार्ट हो या आप दोनों कोलीग हैं, आप एक दूसरे को जानने की कोशिश करेंगे, आ, ये चीज़ भी हो सकती है। कोई आपकी लाइफ में आ रहा है लेकिन आपकी लव लाइफ बहुत स्लो मूव कर रही है, या आपको लग रहा है कि बिल्कुल आपकी लाइफ में कोई इस लव वाले एरिया में तो कुछ हो ही नहीं रहा, लेकिन लग रहा है कि ऐसा कोई आपके लिए डोर ओपन आपका हो रहा है लव के लिए, लेकिन बहुत स्लोली बढ़ेगा। मुझे ऐसा लगता है पहले फ्रेंडशिप से स्टार्ट होगा, उसके बाद कुछ आगे बढ़ेगा, या कोई फैमिली या कोई फ्रेंड से भी आ सकता है आ, आपकी लाइफ में दोबारा, या कोई प्रपोजल भी आ सकता है फैमिली या फ्रेंड से, या म्यूचुअल फ्रेंड्स हैं या फैमिली आपको हेल्प कर रहे हैं, ये भी हो सकता है लव लाइफ में। कैरियर में देखते हैं आपके लिए क्या हो रहा है इस month. Page of swords, definitely जो लोग मैंने जैसे आपसे कहा सेल्फ मेड हैं, तो आप लोगों के लिए इस मंथ में ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ज़्यादा क्लाइंट्स आपको मिल सकते हैं, आप बहुत बिजी रहने वाले हैं। अगर आप स्टूडेंट हैं with this page of swords, आपको डेफिनेटली यहाँ पे कोई फ्रेंड आपकी हेल्प कर सकता है या कोई ऐसा इंसान जो आपको गाइड कर सकता है। लेकिन यहाँ पे पेज ऑफ सोर्ड्स की ये बात भी कर आती है कि आप कुछ न्यू स्किल सीखें। अगर आप अपने ऑलरेडी किसी कैरियर में हैं या आप कोई जॉब कर रहे हैं तो ऐसा लग रहा है कि कोई डेली बोरिंग रूटीन है आपकी, ठीक है, उसमें कोई कोई एक्टिविटी नहीं है, कोई हॉबी नहीं है, कोई पैशन नहीं है, कोई क्रिएटिविटी नहीं है, तो उसके लिए आपको नया टैलेंट सीखना पड़ेगा with the page of swords, ठीक है। कुछ नया भी है जो इस मंथ आप सीखेंगे या आप करना चाहते हैं, कोई न्यू एक्टिविटी है, कोई अपनी लाइफ को चेंज कर रहे हैं या अपने लाइफ को, आपको किसी की हेल्प की अगर ज़रूरत पड़ सकती है तो वो भी बहुत ज़रूरी है कि आप किसी की हेल्प लें। एडवाइस क्या है आपके लिए CAPRICORN इस month? Ace of pentacle, yes. तो आपके लिए एडवाइस हो सकता है आप अर्थ एयर साइन के साथ डील करें, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, या water sign Pisces, Cancer, Scorpio भी हो सकता है। यहाँ पे एस ऑफ पेंटिकल है, डेफिनेटली एडवाइस आपके लिए ये है कि आप अपने आप को ओपन करें न्यू अपॉर्चुनिटीज़ के लिए, न्यू लोगों के लिए, न्यू फ्रेंडशिप के लिए, अपनी लाइफ को दोबारा न्यू से स्टार्ट करें, रिन्यू करें, अपनी लाइफ में कुछ चेंज लाएं, अपनी कोई और ये जो चेंज है वो आपकी लाइफ में, आपकी फैमिली में भी कोई चेंज आ सकता है, ठीक है? आपकी फाइनेंशियल उसमें भी कोई चेंज आ सकता है विद एस ऑफ पेंटिकल, ठीक है? आप ऐसे कुछ लोगों को कोई नया आइडिया भी मिलेगा कि आपको किस तरीके से पैसे कमाने हैं, किस तरह से आपको अपना बिज़नेस करना है, कहाँ पे पैसा इन्वेस्ट करना है, कहाँ पे बिज़नेस स्टार्ट करना है, कहाँ पे वर्क करना है। इस मंथ में वो आइडिया भी आपको मिल सकता है, ये एडवाइस है आपके लिए। लेकिन फैमिली या फ्रेंड्स की डेफिनेटली यहाँ पे एग्रीमेंट ज़रूरी है, उनसे मशवरा करके आप आगे बढ़ें, एक चीज़ भी यहाँ पे बोली जा रही है। और आप में से कुछ लोग इस मंथ से कुछ नया भी स्टार्ट करने वाले हैं जो आपको खुद को पसंद है, ठीक है? वो करें जो आपको पसंद है, जो आप, जो आपकी अपनी पसंद है, जो आपको खुश करता है। काफ़ी पैशनेट है आप अबाउट उस को। और क्रिएटिविटी, और यहाँ पे न्यू बिगनिंग है, तो कोई न्यू लवर भी आपकी लाइफ में एंटर हो सकता है, लेकिन डिपेंड करता है कि आप रेडी हो उस, उस इंसान को welcome करने के लिए या नहीं, या दोबारा से कुछ नई चीज़ें आपकी लाइफ में स्टार्ट होने वाली हैं, या लोग वापस आपकी लाइफ में आना चाहते हैं लेकिन न्यू बिगनिंग चाहते हैं। डिपेंड करता है कि आप उन लोगों पर ट्रस्ट कर सकते हो या नहीं। कोई आपसे कम्युनिकेशन भी कर सकता है, लेकिन रिलेशनशिप या फ्रेंडशिप बहुत स्लो मूव करेगी, ठीक है? ये आपकी रीडिंग है। Like share and subscribe. मैं मिलूंगी नेक्स्ट रीडिंग में।